नमस्कार, फाइटर समाचार में आपका स्वागत है। पेश आज 27 सितंबर सुबह 6 बजे राजस्थान की खास खबरें। पैरासीटामोल सहित तिरपन दवाएं क्वालिटी टेस्ट में फेल पाई गई हैं। इनमें विटामिन, शुगर और ब्लड प्रेशर की दवाओं के अलावा एंटीबायोटिक्स भी शामिल हैं। देश की सबसे बड़ी drug regulatory body Central Drugs Standard Control Organisation यानी सीडीएससीओ ने इसकी लिस्ट जारी की है। सीडीएससीओ की लिस्ट में कैल्शियम और vitamin D three supplements, anti diabetes की गोलियां और हाई ब्लड प्रेशर की दवाएं शामिल हैं। बैन की गई दवाओं की लिस्ट में दौरे और एंग्जाइटी में इस्तेमाल की जाने वाली क्लोनाजेपाम टैबलेट, दर्द निवारक डिक्लोफेनेक, सांस की बीमारी के लिए इस्तेमाल होने वाली एब्रोक्सोल, एंटीफंगल फ्लूकोनाजोल और कुछ मल्टीविटामिन और कैल्शियम की गोलियां भी हैं। ये दवाएं Hetero Drugs, Alkem Laboratories, Hindustan Antibiotics Limited, Karnataka Antibiotics and Pharmaceuticals Limited जैसी बड़ी कंपनियों द्वारा बनाई जाती हैं। भरतपुर में पाँच साल की मासूम को कुत्तों के काटने के मामले में राजस्थान हाईकोर्ट ने स्वप्रेरित प्रसंज्ञान लिया है। जस्टिस इंद्रजीत सिंह और जस्टिस भुवन गोयल की अदालत ने मीडिया रिपोर्ट्स के आधार पर प्रसंज्ञान लिया। जस्टिस इंद्रजीत सिंह ने कहा, हमारी गली में भी कुत्ते हैं, इसमें हमें भी दिक्कत होती है। उन्होंने कहा कि आए दिन कुत्तों के काटने की घटनाएं सामने आती हैं, लेकिन उसके बाद भी इसे लेकर गंभीरता नहीं रखी जाती है। कोर्ट ने मीडिया रिपोर्ट्स का हवाला देते हुए कहा कि मामले में भी परिजनों ने पहले से ही नगर निगम को सूचना दी थी कि गली में कुत्तों का आतंक है, लेकिन उसके बाद भी कोई कार्रवाई नहीं की गई। मासूम को इनका शिकार होना पड़ा। कोर्ट ने कहा, सरकार इन घटनाओं को रोकने के लिए क्या कदम उठा रही है, इसके विस्तृत रिपोर्ट पेश करने के आदेश कोर्ट ने दिए। झालावाड़ विशेष न्यायालय पोक्सो कोर्ट के विशेष जज गणेश कुमार ने करीब एक साल पुराने छेड़छाड़ के मामले में दोषी को पाँच साल के कठोर कारावास व एक हजार रुपये की अर्थदंड की सजा सुनाई। विशेष लोक अभियोजक रामहितार गुर्जर ने बताया कि 3 जून 2023 को पीड़िता की मां ने अपने पुत्री के साथ खानपुर थाने में दी रिपोर्ट में बताया कि 2 जून 2022 को जब अपने घर पर आई तो पीड़िता और उसकी मौसी का लड़का घर के सामने खड़े थे। पीड़िता ने बताया कि आरोपी युवक ने उसे अकेले देखकर पीछे से पकड़ लिया और उसके साथ जबरदस्ती छेड़खानी करने लगा। इस दौरान पीड़िता की मौसी का लड़का वहां आ गया, उसे देखकर आरोपी वहां से भाग गया। पुलिस ने आरोपी को 10 जून को गिरफ्तार कर कोर्ट में पेश किया।
प्रदेश में भाजपा की सरकार है और भाजपा के राज में कानून व्यवस्था कितनी मजबूत है, इसका अंदाजा इस बात से लगाया जा सकता है कि केसरी सिंहपुर थाना क्षेत्र में भाजपा प्रवक्ता के भाई के साथ मारपीट व लूट की घटना हो गई। पुलिस ने इस संबंध में एक दर्जन से अधिक अज्ञात युवकों के खिलाफ मुकदमा दर्ज किया है। जानकारी के अनुसार भाजपा के प्रवक्ता और पेट्रोल पंप एसोसिएशन के जिला अध्यक्ष आशुतोष गुप्ता का केसरी सिंहपुर थाना क्षेत्र में आते गांव कमीनपुरा में पेट्रोल पंप है, उसको उनका छोटा भाई निशुतोष संभालता है। रात्रि को उसका भाई निशुतोष पेट्रोल पंप से दिन भर का सारा कैश लेकर कार पर सवार होकर केसरी सिंहपुर जाने के लिए रवाना हुआ। कुछ दूरी पर अज्ञात युवकों ने उसकी कार पर ईंट मार दी। गाड़ी रुकते ही बदमाशों ने उसके साथ मारपीट कर अढ़ाई लाख रुपए लूट लिए और फरार हो गए। थाना प्रभारी जितेंद्र कुमार ने बताया कि मामला दर्ज कर अज्ञात युवकों की तलाश शुरू कर दी है। पंजाब का सबसे महंगा टोल प्लाजा एक बार फिर आज शुक्रवार से लोगों के लिए फ्री होने जा रहा है, यानी कि लोगों को वहां से गुजरने के लिए किसी तरह का कोई भुगतान नहीं करना पड़ेगा। Toll plaza workers union Punjab के पदाधिकारियों की बैठक में यह फैसला हुआ है। बैठक की अध्यक्षता करते हुए पंजाब प्रधान दर्शन सिंह लाडी ने कहा कि वर्करों की मांगें लंबे समय से पूरी नहीं की जा रही हैं, जिसके चलते हमने यह फैसला लिया है। दर्शन सिंह ने बताया कि कई महीनों से उनकी मांगों को लेकर कंपनी के अधिकारियों के साथ बैठक की जा रही थी, लेकिन उनकी मांगें पूरी नहीं की गई हैं, जिसके चलते toll plaza workers union Punjab ने ऐलान किया है कि 27 सितंबर से लाडोवाल टोल प्लाजा अनिश्चित काल के लिए बंद कर दिया जाएगा और किसी भी वाहन चालक से कोई टोल नहीं वसूला जाएगा। दर्शन सिंह लाडी ने बताया कि टोल प्लाजा पर काम करने वाले कर्मचारियों को कोई सरकारी छुट्टी नहीं दी जा रही है और न ही उनके पीएफ में कटौती की जा रही है। नई दिल्ली में पार्वती काली सिंध चंबल ईआरसीपी लिंक परियोजना के संबंध में त्रिपक्षीय समीक्षा बैठक आयोजित हुई। यह बैठक श्रम शक्ति भवन के जल शक्ति मंत्रालय के कार्यालय में राजस्थान, मध्य प्रदेश और केंद्र सरकार के बीच हुई। बैठक में केंद्रीय जल शक्ति मंत्री सी आर पाटिल, मुख्यमंत्री भजनलाल शर्मा और मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव सहित केंद्र और राज्य सरकार के वरिष्ठ अधिकारी मौजूद थे। बैठक के दौरान राजस्थान में जल संरक्षण के लिए एनजीओ की मदद से वाटर हार्वेस्टिंग के अमलीजामे पर चर्चा की गई। साथ ही जल भंडारण संरचनाओं को पुनर्जीवित करने पर भी जोर दिया गया। सीएम भजनलाल ने बताया कि जल शक्ति मंत्रालय की मदद से दोनों राज्यों के बीच लंबित विवादों का निवारण कर लिया गया है। जल्द ही इस परियोजना का मेमोरेंडम ऑफ एग्रीमेंट होने वाला है।
फोन टैपिंग के मुद्दे पर तत्कालीन सीएम के ओएसडी रहे लोकेश शर्मा ने दिल्ली पुलिस के क्राइम ब्रांच की पूछताछ में अशोक गहलोत पर ही आरोप लगाए हैं। सात पेज के रिटन स्टेटमेंट में लोकेश शर्मा ने क्राइम ब्रांच के सामने फोन टैपिंग में खुद की भूमिका से इनकार करते हुए गहलोत से पूछताछ करने की मांग की। लोकेश शर्मा ने तत्कालीन डीजीपी, गृह मंत्रालय के प्रिंसिपल सेक्रेटरी और गहलोत के प्रमुख सचिव पर गंभीर आरोप लगाए हैं। रिटन स्टेटमेंट में लोकेश शर्मा ने कहा, मुझे अशोक गहलोत ने ही क्लिप मीडिया को भेजने को कहा था। मुझे तो यह भी पता नहीं था कि इस पेनड्राइव में है क्या। अब गहलोत से पूछताछ हो कि ऑडियो क्लिप कहां से आई, क्या लीगल इलीगल फोन टैप हुए। गहलोत के निर्देश होते थे कि क्राइम ब्रांच में जाकर यह कहना है कि यह ऑडियो क्लिप सोशल मीडिया से मिली। जोधपुर के बरकतुल्ला खां स्टेडियम में चल रहे लेजेंड्स लीग क्रिकेट का पांचवां मैच साउथर्न सुपरस्टार ने जीता। मैच इंडिया कैपिटल व साउथर्न सुपरस्टार के बीच था। इंडिया कैपिटल ने टॉस जीता और पहले बैटिंग की। लीग में साउथर्न सुपरस्टार की यह दूसरी जीत थी। बता दें कि लीग के अब तक चार मैच हो चुके हैं। वेस्टइंडीज के पूर्व कप्तान क्रिस गेल भी जोधपुर पहुंच चुके हैं। क्रिस गेल गुजरात जायंट्स की टीम में हैं। आज गुजरात जायंट्स और साउथर्न सुपरस्टार के बीच होगा। क्रिस गेल ने एयरपोर्ट पर कहा कि इंडिया में आकर हमेशा अच्छा लगता है। जसाल करिया के ऑलराउंड प्रदर्शन पर भरोसा करते हुए साउथर्न सुपरस्टार्स ने जोधपुर के बरकतुल्ला खान स्टेडियम में इंडिया कैपिटल्स को चार विकेट से हराकर लीजेंड्स लीग क्रिकेट 2024 में अपनी दूसरी जीत दर्ज की, जबकि उनके पास पांच गेंदें बची थी। भारतीय रेल और राजस्थान पर्यटन विकास निगम की ओर से संचालित शाही train palace on wheels Jaipur पहुंची। इस सीजन के पहले सफर का तय कर रही इस ट्रेन में देश विदेश के 32 टूरिस्ट गांधीनगर रेलवे स्टेशन पहुंचे। यहां पारंपरिक अंदाज में टूरिस्ट का स्वागत किया गया। ट्रेन में सवार सैलानी जब स्टेशन के प्लेटफॉर्म पर पहुंचे तो कच्छी घोड़ी और लोक वाद्य बजाते कलाकारों ने उनकी अगवानी की। इसके बाद लोक कलाकारों ने माथे पर तिलक और माला पहनाकर अतिथियों का स्वागत किया। इस सीजन के पहले शाही सफर की शुरुआत नई दिल्ली के सफदरगंज रेलवे स्टेशन से 25 सितंबर की शाम से हुई। ट्रेन को नए लुक में तैयार किया गया है। यह ट्रेन सात दिन में राजस्थान और उत्तर प्रदेश के आठ शहरों जयपुर, सवाईमाधोपुर, चित्तौड़गढ़, उदयपुर, जैसलमेर, जोधपुर, भरतपुर और आगरा में जाएगी। बारां कोतवाली थाना पुलिस ने करीब निन्यानवे लाख रुपए की धोखाधड़ी के मामले में आरोपी को गिरफ्तार किया है। एएसआई महावीर सिंह ने बताया कि कोटा निवासी इकबाल बोहरा ने दी रिपोर्ट में बताया कि साल 2018 से पहले वह पुणे निवासी अनीश भाई के साथ दुबई में कारोबार करते थे। इस दौरान उन्होंने पार्टनर अनीश भाई को कारोबार के लिए करीब निन्यानवे लाख रुपए से अधिक की राशि दी थी, लेकिन मांगने पर काफी समय बाद भी वह राशि नहीं लौटाई। आरोपी भारत वापस आने पर देने की बात कहकर टाल मटोल करता रहा। बाद में आरोपी ने उसे पूरी राशि के चेक देने की बात कहकर बारह चार मूर्ति चौराहे पर बुलाया, जहां उसने एक लिफाफा देकर चेक होने की बात कही। जब लिफाफे में देखा तो उसमें दुबई के बैंकों के चेक निकले। उसके बाद भी आरोपी ने राशि नहीं लौटाई। पुलिस आरोपी से पूछताछ कर रही है।